Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको peplum baby top with umbrella sleeve बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने सिर्फ एक मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच की रखी है। ये बारह इंच की हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए छः इंच पर निशान लगाएंगे। शोल्डर के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हम छः इंच पर ही निशान लगाएंगे। छः इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। अभी बैक आर्म होल के लिए हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी नीचे से हम कमर की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो आपकी बेबी की कमर की चौड़ाई का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे। गले की चौड़ाई हमें तीन इंच लेनी है और पीछे की गले की लंबाई के लिए हम दो इंच पर निशान लगाएंगे और आगे की गले की लंबाई के लिए हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हम फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये मेरे दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। इस तरह से जितना भी हमारा फैब्रिक है उसे हमें ट्रायंगल शेप में बिछा देना है। अभी ऊपर वाला जो कोना है उसके ऊपर हम टॉप का कोई भी एक पार्ट रख देंगे। जहाँ पर हमारी कमर की चौड़ाई का मेजरमेंट आता है वहीं पर हमें टॉप का पार्ट रख देना है और एज it is ऐसे ही हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी इसे हम हटा देंगे और बॉटम पार्ट की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो बॉटम पार्ट की लंबाई मैं दस इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से बॉटम पार्ट की लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो पूरे राउंड में हमें दस इंच पर निशान लगाते जाना है।
इस तरह से हम 10 इंच पर निशान लगाते जाएँगे और इसमें हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। पूरे घेरे में हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से बॉटम पार्ट की भी कटिंग हो चुकी है। अभी इसे हम खोल देंगे तो एक साइड इसकी बंद वाली साइड है और एक साइड इसकी खुली हुई साइड है। तो जहाँ से इसकी बंद वाली साइड है उसे हमें कट करके अलग कर देना है। इस तरह से ये दो पीस हो जाएँगे आगे और पीछे के लिए। तो चलिए अब बढ़ते हैं स्टिचिंग की तरफ। तो सबसे पहले हम इसका नेक बनाएंगे टॉप पार्ट का। तो उसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टी ली हुई है। इसे हमें सीधी साइड से ही गले के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे और इसी तरह से बैक नेक में भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे। तो देखिए मैंने फ्रंट पार्ट में तिरछी पट्टी अटैच कर ली है और बैक पार्ट में भी मैंने तिरछी पट्टी अटैच कर ली है। अभी हमें कोई भी एक पार्ट को सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिया है। अभी हम इसमें स्लीव बाद में अटैच करेंगे क्योंकि हम इसमें अम्ब्रेला स्लीव बनाने वाले हैं, इसलिए इसकी स्लीव हम बाद में कट करेंगे। तो पहले हम टॉप पार्ट के साथ बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। तो बॉटम पार्ट को हमें उल्टा रखना है और टॉप पार्ट के ऊपर रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम बॉटम का पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। दोनों ही साइड से हम दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो नीचे वाला घेरा है उसमें हमें स्टिच करवानी होगी। स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दीजिएगा। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम स्लीव कट करेंगे। तो उसके लिए जितना हमारा आर्म होल है उसका हमें मेजरमेंट लेना होगा। तो जहाँ से हमारी नीचे वाली सिलाई होती है वहाँ से हमें शुरू करना है और वहीं पर जाकर हम ख़त्म करते हुए इसका मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये मेरे स्लीव राउंड का मेजरमेंट चौदह इंच का आया है। अभी ये मैंने बचा हुआ फैब्रिक लिया है। जितना भी हमारा फैब्रिक बचता है उसे हमें डबल फोल्ड कर लेना है। इस तरह से फैब्रिक को हम डबल फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम इसे एक और बार फोल्ड कर लेंगे। एक साइड इसकी बंद वाली साइड है और एक साइड इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से हमें इसे फोर फोल्ड में बिछा देना है। मेरी साइड है वो उसकी बंद वाली साइड है और ऊपर की साइड इसकी खुली हुई साइड है।
अभी जो हमारा चौदह इंच का मेजरमेंट आया था उसका हमें चौथा भाग निकालना है। तो मेजर टेप को हम एक बार इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये सात इंच होता है। अभी इसे हम एक और बार फोल्ड कर लेंगे तो इसका चौथा भाग साढ़े तीन इंच का होता है। इस तरह से हमें इसका मेजरमेंट लेना होगा। तो जो हमारा मेजरमेंट साढ़े तीन इंच का आया है उसे हमें एक साइड से रखना है और साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देना है। जो बंद वाली साइड है वहाँ पर हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगा लेंगे और ऊपर से जो खुली हुई साइड है वहाँ पर भी हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगा लेंगे। दोनों साइड हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगा लेना है और बीच वाली साइड पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हम स्लीव की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो स्लीव की लंबाई मैं सात इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से स्लीव की लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया है। अभी पूरे राउंड में हमें सात इंच पर निशान लगाते जाना है। जिस तरह से हम घेरे की कटिंग करते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें स्लीव की भी कटिंग करनी है। तो सात इंच पर निशान लगाते हुए हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की कटिंग कर दी है। अभी इसे हम खोल देंगे तो इस तरह से इसके दो पीस नज़र आएंगे। ये दोनों स्लीव के लिए दो पीस है हमारे। अभी हमें इसे एक और बार फोल्ड कर लेना है। तो जो हमारा नीचे वाला यानी कि आर्म होल वाला भाग होता है वहाँ से हम स्लीव को छोटा कट करने वाले हैं। तो जहाँ से इसकी खुली हुई साइड है वहाँ से हम चार इंच पर निशान लगाएंगे। स्लीव की लंबाई हमने सात इंच की रखी है तो नीचे वाले पार्ट की लंबाई हम चार इंच की रखेंगे। तो चार इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें आधे तक इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है और इसे कट कर देना है। इस तरह से ये जो हमारा छोटा वाला पार्ट है वो हमारे आर्म होल की साइड पर आएगा। उसके बाद जो खुली हुई साइड है उसमें हम सिलाई लगा देंगे और जो दूसरी स्लीव है वहाँ पर भी हम चार इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे और इसे कट कर लेंगे। और जो खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने दोनों स्लीव में सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमारा आर्म होल है वहाँ पर हमें स्लीव को अटैच करना है। तो जहाँ पर हमने स्लीव में सिलाई लगाई है उस सिलाई को हमें आर्म होल वाली सिलाई के साथ मिलाना है। स्लीव को हम उल्टा ही रखेंगे और टॉप पार्ट को हमें सीधा रखना है। उसके बाद जो हमारा आर्म होल वाला पार्ट है उसके अंदर हमें स्लीव को डाल देना है और साइड की सिलाई के साथ हमें स्लीव की साइड की सिलाई को मिलाना है। उसके बाद हम इसमें पिंस लगा लेंगे। तो पूरे राउंड में हमें पिंस लगाकर सिक्योर कर लेना है ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। इस तरह से पूरे आर्म होल के ऊपर हमें स्लीव को रखते हुए पूरे राउंड में पिंस अटैच कर लेनी है। उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। पिंस लगाने के बाद ही हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे।
उसके बाद जो हमारी स्लीव है उसके ऊपर हमें स्टिच करवानी होगी। स्टिच करवाने पर ही इसका फॉल अच्छे से आता है। और इसी तरह से जो दूसरी स्लीव है उसके ऊपर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो ध्यान रहे जो हमने छोटा वाला पार्ट कट किया है वो हमारे आर्म होल की नीचे की तरफ होना चाहिए। तो साइड की सिलाई के साथ हमें स्लीव की साइड की सिलाई को मिलाना है और पूरे राउंड में हमें पहले इसे पिन से सिक्योर कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है पूरे राउंड में। इस तरह से हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो हमारी स्लीव की बॉर्डर है उसके ऊपर अगर आप स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप इसे डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दीजिएगा। स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आता है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और स्लीव का लुक आप देख सकते हैं किस तरह से आया है। और इसी के साथ ये हमारा umbrella sleeve peplum baby top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.